उद्धव ठाकरे, सवाल पूछने का अधिकार हम सबको इस मिट्टी, इस देश के संविधान ने दिया है। इस देश का एक एक कोना, इस देश का, इस शहर का, हमारे मातृभूमि का और मुंबई का एक एक कोना हर हिंदुस्तानी का है।
देश के नौजवान रोजगार के लिए लालायित हैं। दिल्ली की सरकार रोजगार देने में विफल गई है। उन्होंने वादा किया था, चुनाव मैनिफेस्टो निकाल दीजिए। उन्होंने कहा था कि दिल्ली में हमारी सरकार बनेगी तो हम एक करोड़ नौजवानों को रोजगार देंगे, एक करोड़ नौजवानों को। मैं हिंदुस्तान में जाकर के हर कोने में पूछता हूं, कोई नौजवान है मुझे बताएं कि दिल्ली की सरकार ने रोजगार दिया है। हिंदुस्तान में कोई नौजवान नहीं मिल रहा जो कहता हो कि दिल्ली की सरकार ने उनको रोजगार दिया है।
नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMar SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. आज की कुछ बड़ी खबरें हैं जो आपके लिहाज से बहुत ज़रूरी है और वो खबरें आपको जानना ज़रूरी है और उस खबर का विश्लेषण ज़रूरी है जानना आपको, क्योंकि वो टीवी और अखबार आपको नहीं दिखाएगा। तो सोचिए, भारत और चीन के सीमा पर 45 साल बाद फायरिंग हुई है। चीन की तरफ से फायरिंग हुई है, चीन कह रहा है भारत फायरिंग हुई है। हमारे प्रधानमंत्री कह रहे थे कि कोई घुसपैठ ही नहीं हुई है। तो समझिए कि स्थिति कितनी खराब हो गई है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। और महाराष्ट्र सरकार जो है वो KANGANA RANAUT के खिलाफ ड्रग्स के मामले की जांच करवाएगी। ये जो न्याय नैतिकता का जो ढोंग करते हैं, KANGANA RANAUT को वाई प्लस सिक्योरिटी दी गई है। दरअसल वो अब संविधान की दुहाई दे रही हैं। वो कह रही हैं कि ये संविधान मुझे इस देश में कहीं भी रहने और बात करने का अधिकार देता है। ARNab GOSWAMI का एक वीडियो भी देखिए जिसमें वो कह रहे हैं कि ये संविधान मुझे ताकत देता है और ये वही लोग हैं जो इस संविधान को बदलना चाहते हैं।
उद्धव ठाकरे जी, सवाल पूछने का अधिकार हम सबको इस मिट्टी, इस देश के संविधान ने दिया है। इस देश का एक एक कोना, इस देश का, इस शहर का, हमारे मातृभूमि का और मुंबई का एक एक कोना हर हिंदुस्तानी का है।
KANGANA RANAUT को लगता था कि संविधान की वजह से जातिवाद बढ़ रहा है। तो ये बड़ी खबरें हैं जो मैं आपको बता रहा हूं और ये, ये समझना पड़ेगा आपको कि, अ, यू बेटी को बेचने की आर अफ, उरी अफवाह, लोगों ने पीट पीट कर कर दी पिता की हत्या। वायरल वीडियो पर एसपी बोले बजरंग दल कार्यकर्ता है शामिल, हो एक्शन। सोचिए, यूपी में बजरंग दल के लोगों ने मैनपुरी में एक दलित युवक की हत्या कर दी है और बीजेपी समर्थकों हिंदुओं पर जो उठाएगा उंगली हम काट देंगे उसका हाथ। तेलंगाना भाजपा चीफ के बिगड़े बोल।
तो भाजपा के नेता का इस तरह से बयान आता है कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। मैं गोबर में पैदा हुई इसलिए कोरोना मेरे आसपास भी नहीं आ सकता। मध्य प्रदेश की मंत्री का ये वीडियो वायरल है। मध्य प्रदेश के बीजेपी की मंत्री का ये कहना है कि कोरोना वायरस उनको नहीं होगा क्योंकि वो गोबर लगाती हैं। तो ये तो कुछ ऐसी खबरें थी जो टेलीविज़न अखबार में छपा है, लेकिन वो खबरें जो आपसे जुड़ी हुई है, आपके सरोकार से जुड़ी हुई है, वो खबरें मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सोचिए, I want this government to be criticise, criticism makes democracy strong. ये प्रधानमंत्री मोदी के ट्वीट हैं अप्रैल 2018 की। अब सोचिए कि आज जब आप उनकी आलोचना करते हैं तो भक्त लोग आग बबूला होते हैं और आप पर हमला करते हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी से दो बड़ी खबरें हैं, सनसनीखेज खबरें और डराने वाली खबरें। डॉक्टर रितु सिंह जो वहाँ दौलत राम कॉलेज में पढ़ाती थी, उनको नौकरी से निकाल दिया गया है क्योंकि वो समाज का मुद्दा उठाती थी और जो जातिवादी प्रिंसिपल हैं, आरएसएस की एजेंट हैं, उन्होंने उनको ज्वाइन करने से मना कर दिया। वहीं दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही जो विगत सप्ताह दिल्ली विश्वविद्यालय में अध्ययनरत महिला छात्रों को हरिजन सेवक संघ के अंतर्गत माता कस्तूरबा छात्रावास से निकाल दिया गया है। तस्वीरें देखिए। और राम माधव ने अपना ट्वीट डिलीट कर दिया है। बीजेपी महासचिव राम माधव ने किस डर से ट्वीट डिलीट किया? चीन घुसपैठ कर रहा है, फायरिंग कर रहा है, झूठ बोल रहा है। और राम माधव एसएसएफ के शहीद को श्रद्धांजलि वाला अपना ही ट्वीट डिलीट कर देते हैं। तो सोचिए, राम माधव जो महासचिव है बीजेपी के, वो जवानों को शहीद सम्मान देने वाला ट्वीट भी डिलीट कर दे रहे हैं। ये देखिए, how Reel and Jio raise billions without paying tax. Jio और रील ने, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने टैक्स देना ठीक नहीं समझा। उन्होंने एक लाख बावन हज़ार तीन सौ अट्ठारह करोड़ रुपए कमाए हैं, लेकिन टैक्स नहीं दिए हैं। और एक तस्वीर लोग SOCIAL MEDI A पर वायरल कर रहे हैं। देखिए, एक बच्चा है जो गड्ढा खोदता है, पेड़ लगता है और लोग क्रेडिट लेते हैं और बच्चे की तस्वीर पीछे है। सेंगर मामले में सीबीआई की एक बड़ी रिपोर्ट आई है। तीन महिला सवर्ण महिला अधिकारी इस मामले में दोषी पाई गई हैं। अब सोचिए किस तरह से इन महिलाओं ने, कुलदीप सेंगर मामले में सीबीआई ने तत्कालीन डीएम अदिति सिंह, दो आईपीएस को दोषी माना, कार्रवाई की सिफारिश की है, जिनका नाम मैं बता दे रहा हूं। उन्नाव रेप केस की जांच कर रही सीबीआई ने तत्कालीन डीएम समेत दो आईपीएस और एक पीसीएस को दोषी मानते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश की है। सीबीआई ने जिनके खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश की उनमें तत्कालीन डीएम अदिति सिंह, दो पूर्व एसपी नेहा पांडे और पुष्पांजलि सिंह शामिल है। इसके अलावा तत्कालीन अपर पुलिस अधीक्षक अष्टभुज सिंह। ये सब जाति विशेष के लोग हैं और तीन तो महिलाएं हैं जो उस महिला के साथ खड़ी नहीं हुई। इसीलिए लालू यादव, शरद यादव और मुलायम सिंह यादव कहते थे कि आरक्षण महिला आरक्षण में आरक्षण हो, सिर्फ सवर्ण महिलाएं ना हो। इस देश में सवर्ण महिलाएं जो हैं वो न तो पेट्रियार्की के खिलाफ लड़ती हैं, न जातिवाद के खिलाफ लड़ती हैं। उनको तो ये भी नहीं पता है कि हिंदू कोड बिल महिला को पहले के सवर्ण महिलाओं को तो ये भी नहीं पता है कि सावित्रीबाई फुले कौन थी। चलिए, ये स्थिति है। एलआईसी में 25% हिस्सेदारी बेचकर खजाना भरेगा केंद्र सरकार। एलआईसी को भी बेचा जा रहा है।
और सुशांत केस में रिया चक्रवर्ती ने सुशांत सिंह की बहन पर उकसाने का, आत्महत्या के लिए उकसाने का केस दर्ज कराया है, जिसके बाद सीबीआई की जांच हो रही है। उनके पिता सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं और ये प्रधानमंत्री का एक वीडियो वायरल हो रहा है। इसको देखिए, मैं अपने एडिटर से कहूँगा कि मोन्टाज में भी इसको डाले। किस तरह से वो कह रहे थे रोजगार उनके लिए बड़ा मुद्दा था। आज तो न्यूयॉर्क टाइम्स में खबर छपी है कि 20 करोड़ लोग गरीबी में समा जाएंगे और वो पता है कौन होगा? S C, S T, O B C और माइनॉरिटी के लोग होंगे, हमारे आपके जैसे लोग होंगे, क्योंकि हमारे पास न पुश्तैनी ज़मीन है, न पुश्तैनी बिजनेस है, न पुश्तैनी सेविंग्स है, तो हम सब और गरीब हो जाएंगे। ये प्रधानमंत्री का भाषण सुनिए जिसमें वो रोजगार को लेकर कह रहे हैं।
देश के नौजवान रोजगार के लिए लालायित हैं, दिल्ली की सरकार रोजगार देने में विफल गई है। उन्होंने वादा किया था, चुनाव मैनिफेस्टो निकाल दीजिए। उन्होंने कहा था कि दिल्ली में हमारी सरकार बनेगी तो हम एक करोड़ नौजवानों को रोजगार देंगे, एक करोड़ नौजवानों को। मैं हिंदुस्तान में जाकर के हर कोने में पूछता हूं, कोई नौजवान है मुझे बताएं कि दिल्ली की सरकार ने रोजगार दिया है। हिंदुस्तान में कोई नौजवान नहीं मिल रहा जो कहता हो कि दिल्ली की सरकार ने उनको रोजगार दिया है। क्या ये झूठे वादे करने वालों पर भरोसा कर सकते हैं? उनकी झूठी बातों पर भरोसा कर सकते हैं? नौजवानों का भविष्य न हो, माताएं बहनें सुरक्षित न हो, किसान बेहाल हो, और फिर भी कांग्रेस वाले उनकी वोट मांगने की हिम्मत कैसे होती है? मुझे तो यही ताज्जुब होता है। अरे बेशर्मी की कोई हद तो होती है।
ये ARNab GOSWAMI का भी एक पाँच सेकंड का क्लिप मेरे एडिटर आपको लगाएंगे, इसमें वो कह रहे हैं कि संविधान, इस देश की संविधान मुझे इजाज़त देता है कि मैं कहीं रहूं, कुछ भी बोलूं, और यही लोग संविधान बदलना चाहते हैं।
उद्धव ठाकरे जी, सवाल पूछने का अधिकार हम सबको इस मिट्टी, इस देश के संविधान ने दिया है। इस देश का एक एक कोना, इस देश का, इस शहर का, हमारे मातृभूमि का और मुंबई का एक एक कोना हर हिंदुस्तानी का है।
और ये देखिए, बार बार वही सेंगर मामले में तत्कालीन डीएम और दो एसपी के सीबीआई ने माना दोषी। और इस कार्टून ने सब कुछ कह दिया, लिखने की जरूरत नहीं। सोचिए, जीडीपी, जीएसटी, वाई, जॉब्स, ये सारे मामले को KANGANA RANAUT ने को वाई सुरक्षा देके घटा दिया, बंद कर दिया गया। लद्दाख में स्थिति गंभीर, विदेश मंत्री का कहना है कूटनीतिक स्तर पर गहन बातचीत की जरूरत है। ये इंडियन एक्सप्रेस ने खबर छापी है। जिस देश का प्रधानमंत्री कह रहा था कि कोई घुसपैठ नहीं हुई है, वहाँ गोलीबारी हो रही है।
यूपी से एक भयानक खबर आई है। महिला पुलिसकर्मियों ने जीडी डीजीपी को चिट्ठी लिखी और उनका कहना है कि उनसे देह व्यापार कराए से भी उनकी हालत ख़राब है। बड़े अधिकारी जो हैं वो उनका हैरेसमेंट कर रहे हैं और उनको पोस्टिंग के बदले मानसिक और शारीरिक प्रताड़ना दी जा रही है। हमारी हालत देह व्यापार करने वाली महिलाओं से भी बदतर। महिला पुलिसकर्मियों ने डीजीपी को लिखा पत्र, सपा ने उठाया सवाल। अब हो सकता है आप पर एफआईआर कर दिया जाए। तो यूपी में आप अगर सोशल मीडिया पर लिखते हैं सरकार के खिलाफ, आप पर केस दर्ज हो जाएगा। कटक से पुलिस ले जाएगी, प्रशांत कनौजिया की तरह दिल्ली से उठा के ले जाएगी, लेकिन वहाँ अपराधी हत्या करके और फायरिंग करते रहते हैं। वहाँ पूर्व विधायक की हत्या हो जा रही है, लेकिन कोई कानून का नाम लेने वाला नहीं है। मीडिया वालों के लिए एक अच्छा कार्टून है, तेरी भी नौकरी गई तो चल अब रिया को छोड़ के बेरोजगारी पर रिपोर्टिंग करें। और ये वो तमाम खबरें हैं जो मैं आपको बता रहा था। कुछ और भी खबरें हैं जो मैं चाहता हूं कि आपके साथ शेयर करूं। 9 सितंबर को रात 9 बजे 9 मिनट के लिए तो लोग टॉर्च जलाएंगे। लेकिन इससे भी और भयानक खबरें हैं जो जो मैं आपको बताना चाह रहा था। मैनपुरी में जो लोग जो हैं वो दलित युवक की लिंचिंग की है, बजरंग दल पर आरोप है। और नीतीश कुमार की जो वर्चुअल रैली थी उसको लोगों ने डिसलाइक किया है। तो ये खबर है, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी जो हम खबर है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह से आ, आ, मुख्यमंत्री ने ऐलान किया है कि इस बार छात्रा छात्रों को SCHOLARSHIP नहीं मिलेगी, खासकर S C S T O B C के छात्रों को, क्योंकि बजट कम है। ये उस राज्य की हालत है जहां पाँच हज़ार करोड़ कुंभ पर खर्च किए जाते हैं। तो ये ये आप समझिए कि सुधीन्द्र भदौरिया ने इसको परम पूज्य बाबा साहब ने कहा था, शिक्षित हो, संगठित और संघर्ष दलित करो। दलित शोषित वंचित समाज सभी साधनहीन समाज के लोगों के पास उनको छात्रवृत्ति रोक दी गई, जिसको लेकर उन्होंने ट्वीट किया है। और सरकार आजीवन में आगे बढ़ने का सबसे बड़ा माध्यम शिक्षा है, जिसे सरकार बंद कर रही है, इसलिए 2022 में बसपा सरकार लाओ। तो छात्रवृत्ति अब नहीं मिलेगी। और जय श्री राम बोलने के लिए कहा, शराब पिलाने की कोशिश की और फिर मार डाला। एनसीआर में मुस्लिम कैब ड्राइवर की हत्या। ये स्थिति आपके देश में, और वो भी कुलदीप सेंगर मामले में तीन अधिकारी दोषी, अदिति सिंह, नेहा पांडे और पुष्पांजलि सिंह। ये ट्वीट लगातार। आपदा को अवसर में बदलने में यूपी कोई अफसर जाने दे। अट्ठाईस सौ रुपये का थर्मामीटर और पल्स ऑक्सीमीटर नौ हज़ार नौ सौ पचास रुपये का। तो यूपी में बड़ा घोटाला सामने आ रहा है, जिस तरह से लगातार वहाँ खरीद फरोख्त हो रही है कोरोना से के दौरान सबसे बड़ा स्कैम आ रहा है। और ये KANGANA RANAUT का एक वीडियो लोग शेयर कर रहे हैं जिसमें वो महेश भट्ट को बहुत तारीफ कर रही है कि हमको बनाने में महेश भट्ट का पूरा हाथ है।
और मैं धन्यवादी हूँ मिस्टर मुकेश भट्ट की, महेश भट्ट की, अनुराग बासु की, जिन्होंने मुझ पे इतनी मेहनत की और जिनकी वजह से आज मुझे इतनी इज्जत मिल रही है, क्योंकि इतना बड़ा सम्मान पाना किसी अकेले इंसान की हैसियत नहीं होती है। धन्यवाद।
तो ये वो तमाम खबरें थी जो मैं आपको बता रहा था। और सपा के वरिष्ठ नेता एमएलसी एवं पार्टी कार्यालय के प्रभारी श्री आर एस यादव जी का निधन हो गया है। और बीएसपी सुप्रीमो मायावती जो है वो लगातार ट्विटर पर सक्रिय हो रही हैं और उन्होंने एक ट्वीट किया है जो कि बहुत ही गंभीर है। काश अगर ट्वीट से निकल के अगर बीएसपी सुप्रीमो मायावती एक बार इंडिया गेट पर खड़ी हो जाए तो इस देश की राजनीति बदल जाएगी। लेकिन फिलहाल उन्होंने जो ट्वीट किया है वो मैं आपको चाहता हूं कि पढ़ के सुना दूं कि यूपी में यूपी में कल मैनपुरी में दलित सर्वेश कुमार की दबंग द्वारा पीट पीट कर हत्या की गई। इसी प्रकार महाराजगंज में गोविंद चौहान, शाहजहांपुर में राजवीर मौर्य, बरेली में बासिद, कुशीनगर में सुधीर सिंह तथा बांदा में विनोद गर्ग की गोली मार दी गई है आदि हत्याएं हुई है। साथ ही यूपी के नोएडा में कल कैब ड्राइवर की हत्या। तो मायावती जो हम लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि आप सोशल मीडिया पर आइए, टेलीविज़न में सब खबरें नहीं दिखती हैं, वो SOCIAL MEDI A पर आ गई हैं और लगातार जो बहुजन समाज के जो एट्रोसिटी खबरें हैं वो दिखा रही हैं। काश मायावती एएनआई को इंटरव्यू न देके या एएनआई को अपनी प्रतिक्रिया न देके SOCIAL MEDI A पर जिस दिन से वो पीसी करने लगेंगी पूरा देश तक उनकी पीसी पहुंचेगी। और रीत डॉक्टर रितु की खबर बताई जिनको दिल्ली यूनिवर्सिटी के साथ जातीय भेदभाव किया जा रहा है। तो ये वो तमाम बड़ी खबरें थी जो मैं आपको बता रहा था। और मैं फिर कह रहा हूँ कि SOCIAL MEDI A ही BAHUJAN MEDIA है और ये वो तमाम खबरें हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, आपकी दिनचर्या से, आपकी रोजी रोटी से जुड़ा हुआ है। मैं इसलिए बार बार कहता हूँ कि SOCIAL MEDI A ही सच्चा मीडिया है। रही इस बात के टीवी और अखबार की, तो वो कहीं ना कहीं आपसे बहुत दूर हो चुका है। तो रोजगार वाले पर प्रधानमंत्री का भाषण जरूर सुनिए। और वाई प्लस सुरक्षा मिलने के बाद भी SHIV SENA के जो कार्यकर्ता हैं वो नाराज़ है KANGANA RANAUT से और उन पर, उनकी तस्वीरों पर चप्पल से पिटाई कर रहे हैं। शुक्रिया।
देश के नौजवान रोजगार के लिए लालायित हैं, दिल्ली की सरकार रोजगार देने में विफल गई है। उन्होंने वादा किया था, चुनाव मैनिफेस्टो निकाल दीजिए। उन्होंने कहा था कि दिल्ली में हमारी सरकार बनेगी तो हम एक करोड़ नौजवानों को रोजगार देंगे, एक करोड़ नौजवानों को। मैं हिंदुस्तान में जाकर के हर कोने में पूछता हूं, कोई नौजवान है मुझे बताएं कि दिल्ली की सरकार ने रोजगार दिया है। हिंदुस्तान में कोई नौजवान नहीं मिल रहा जो कहता हो कि दिल्ली की सरकार ने उनको रोजगार दिया है।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।